हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सभी उम्मीद है आप सभी वोत अच्छे होंगे आज का वीडियो लेसन बहुत ही इंपोर्टेंट है क्योंकि आज हम सीखने वाले हैं इंग्लिश के वो संटेंस जिनने आप यूज कर सकते हैं क्लासरूम में और हाँ अगर आप एक मदर है या फिर आप बच्चों से डील करते हैं तो भी ये वीडियो लेसन आपके लिए बहुत ही इंपोर्टेंट है तो चलिए शुरू करते हैं आप यहां मेरे साथ रहोगे यू विल बी हियर विद मी हियर का मतलब होता है यहां देखो कुछ लोग इसको हियर प्रणशेट करते हैं जो की गलत है देखो बच्चे बड़े शैतान और मासूम होते हैं एक ही मिनट में बातों को पतानी कहां से कहां ले जाते हैं तो अगर आप उनको कहते हैं आपने तो सारी बात ही बदल दी अगले संटेंस पर जाने से पहले हम एक्जीबीशन वर्ड का मतलब समझ लेते हैं यानि की चीजों को इकहटा किया जाता है लोगों को दिखाने के लिए Schools में Science and Arts Exhibition होती है जिनमें इन से Related चीजों को दिखाया जाता है अगर आप बच्चे को कहना चाहते हैं आपने Exhibition के लिए बहुत तैयारी की तो आप इसे English में इस तरह से कहेंगे You prepared so much for the exhibition Prepare का मतलब होता है तैयारी करना देखो कई बार हमें बच्चों को डाट भी लगानी पड़ती है तो हम कुछ इस तरह की बाते कहते हैं तुम मेरी कभी नहीं सुनती इसे English में कहेंगे You never listen to me आपके पापा आपको घर ले जाने के लिए आए है Your father has come to take you home पहले अपना खाना कतम करो First finish your lunch क्या समय हुआ है What time is it, please? किताब bench पर है The book is on the bench अपने स्वाल पूछने से डरो मत Don't be afraid to ask your doubts ये sentence हम बच्चों के साथ तब यूज़ करते हैं जब हमें लगता है कि बच्चे अपने doubts पूछने में घवराता है यानि हम उसे motivate करने के लिए ये sentence यूज़ करेंगे आप इसे कितनी जल्दी याद कर सकते है How soon can you learn Soon का मतलब होता है जल्दी आप इसे हिंदी में कैसे कहते है How do you say this in Hindi आप आज कैसा महसूस कर रहे है How are you feeling today वहाँ क्या हो रहा है What is up there अपना bag उठाओ Pick up your bag एक के बाद एक पढ़ो Read one after another तुम्हें जाना चाहिए You should leave Leave का मतलब होता है जाना क्या मुझे किताब मिल सकती है Can I have one book आपने मुझे बुलाया You sent for me आप इतने चुप क्यों हो Why are you so quiet Quiet का मतलब होता है चुप होना समझ गए Got it मैं board नहीं देख सकती क्या आप थोड़ा हटेंगे I can't see the board Can you step aside ऐसा दोबारा ना होने देना Don't let it happen again देखो बच्चे तो बच्चे होते हैं थोड़ा भी मौका अगर उन्हें मिलता है तो वो बोलना शुरू कर देते हैं अगर आप बच्चों को क्लास से कहीं बाहर ले जा रहे हैं और उनको कहते हैं कि चुप रहना दूसरी कलास से चल रही है तो आप उसे इंगलिश में कैसे बोलेंगे इसे अपने शब्दों में समझाए उनका मतलब होता है अपने इसकी चिंता ना करे बाहर आओ और इसे बोर्ड पर लिखो क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं एसा देखो कई बार होता है कि हमें भी बच्चों की मदद लेनी पड़ जाती है चले जाओ यह कैसे संभव है पैंसिल को छीलने के लिए ब्लेड का उप्योग ना करे अगर बच्चा सीडियों से नीचे उतरते वक्त दोड रहा है और आप उसे कहते हैं सीडियों से नीचे ना दोड़े व्यल डण चिल्डर चिल्डरन का मतलब होता है बच्चे चाइल्ड का मतलब होता है बच्चा अगर बच्चा अपने क्लासमेट याग एनिमल की हेल्प करता है तो हम उसे मोटिवेट करने के लिए कुछ इस तरह का संटेंस चूज़ कर सकते हैं आप दयालू और देखभाल करने वाले हैं, मुझे आप पे गर्व है. You are kind and caring, I am proud of you. Kind का मतलब होता है दयालू, proud का मतलब होता है गर्व, केरिंग, देखभाल करने वाला. मुझे पता है आप सभी खेलने के लिए उत्सुक है, I know you all look forward to playing. Look forward to का मतलब होता है, खुशी से पर्तिक्षा करना, उमीद करना, आपको मालूम है, do you know? मैं आपके marks को लेकर चिन्ती तूँ, I am worried about your marks. Worried का मतलब होता है चिन्ता करना, क्या आपको extra help की जरूरत है, do you need extra help? नीड का मतलब होता है, जरूरत, लिखना बंद करो, pen down, stop writing. देखो, अगर आपने board पर कुछ लिखा हो है, और आप इसे मिटाना चाहते हैं, तो आप बच्चों को से ये जानना चाहते हैं, कि उन्होंने लिख लिख लिया और नहीं लिख लिया, उसके बाद आप उसे rub करते हैं, तो आप बच्चों को कहेंगे, may I rub it? फिर से कोशिश करें, आप इसे कर सकते हैं, try again, you can do it, again का मतलब होता है, दोबारा, try का मतलब होता है, कोशिश करना, अब जब break time होता है, तो आप बच्चों को बोलते हैं, it's break time, आप वहाँ बैठ सकते हैं, you can sit there, sit का मतलब होता है, बैठना, there का मतलब होता है, वहाँ, ये सीखने का समय है It's learning time मेरे साथ आए Come with me जितना चाहो ले लो Take as much as you want देखो कई बर ऐसी situations आती है कि हमें बच्चों को डाटना या डराना पड़ जाता है तो हम बच्चों को कहते हैं कि आपको सजा दी जाएगी तो उसको बोलेंगे You shall be punished Punish का मतलब होता है सजा देना वहां क्या हुआ What happened there Happened का मतलब होता है घटित होना आप यहां क्यों बैठे हैं Why are you sitting here आपने बहुत अच्छा काम किया है You have done commendable work Commendable का मतलब होता है सरहानी है यानि की परसंसा के योग्य कुछ और मत कहो Don't say anything else आपने मुझे बुलाया You sent for me तुम्हें अपने करियर पर ध्यान देने की जरूरत है You need to focus on your career Focus का मतलब होता है ध्यान देना मुझे लगता है हम बहुत तेजी से आगे बढ़ रहे हैं I think we are moving too fast इसे हम तब यूज करेंगे Suppose आप किसी activity में बहुत आगे चल रहे हो या आपने syllabus बहुत ज़्यादा करवा दिया है चलो कुछ नया सीखते हैं Let's learn something new Learn मतलब सीखना something कुछ आप सभी अपने computer को चालू करें All of you turn on your computer Bus निकलने वाली है Bus is about to leave Leave का मतलब होता है निकलना About to का यूसम तब करते हैं जब कोई काम कुछी देर में होने वाला है वह अपने माता पिता की पहली संतान है He is the first born of his parents First born का मतलब होता है पहली एक बार में केवल एक ही topic पढ़े At one time study only one topic आपको social media पर अपना समय बरबाद नहीं करना चाहिए You should not waste your time on social media बैठ जाईए Settle down अपने हातों को ऊपर करो Raise your hands गरम मोसम के कारण स्कूल की चुट्टियां एक सप्ता के लिए बढ़ा दी गई है Due to the hot weather School holidays has been extended for a week Due to का मतलब होता है कारण Hot weather, hot weather, गरम मोसम Extend का मतलब होता है बढ़ाना अपने बैग या पैंसिल बॉक्स में नुकीली चीजे न रखे Don't keep sharp-assed items in your bag or pencil box Sharp-assed का मतलब होता है नुकीली Keep का मतलब होता है रखना Items का मतलब होता है चीजे एक दूसरे पर duster ना फेके Don't throw duster at one another देखो यहां मैं आपको एक बात बताना चाहूंगी Each other और one another दोनों का ही मतलब होता है एक दूसरे One another एक से जादा लोगों के लिए यूज करते हैं लेकिन each other केवल दो लोगों के लिए यूज करते हैं अगला sentence बच्चो को motivate करने के लिए है आप जीतने और सफल होने के लिए पैदा हुए है You are born to win and succeed Win का मतलब होता है जीतना Succeed का मतलब होता है काम्याब होना इतने कठोर मत बनो Don't be harsh मुझे अपना हाथ दिखाओ Show me your hand मैं नहीं चाहती की कोई आसपास हो I don't want anyone to be around Around यानि की चारो तरफ तो friends यह दि हमारे आज की वीडियो I hope आपको पसंद आई हो फिर मिलती हो एक नई वीडियो के साथ Till then, bye bye